तो जय हिंद साथियों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने परिवार Chhota Trader में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम nifty 50 पर बात करने वाले हैं। देखिए मार्केट जो है गिरावट के मूड में है या फिर मार्केट एक और न्यू हाई लगाएगी, इस बारे में 100% तो प्रिडिक्ट नहीं किया जा सकता है। इसमें अनुमान लगाया जा सकता है, एनालिसिस किया जा सकता है। वो आज हम यहाँ पे अपने लिए करने वाले हैं। अगर आप देखेंगे तो आपको भी बहुत सारी लर्निंग इस वीडियो में प्रोवाइड कराने का हम प्रयास करेंगे। वीडियो पे नया आए हैं, मैं आपको बता दूं, लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पुराने हैं तो शेयर करते चलिएगा, क्योंकि मैंने अभी Instagram पे लाइव आके आप सभी को बताया कि वीडियो ना बनाने का <laughs> मेरा एक ये भी कारण था कि वीडियो पे रीच नहीं जाती है, और रीच ना जाने का ये भी एक रीज़न है कि आप सभी वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। जो करते हैं करते हैं दिल से शुक्रिया। चलिए हम आपको चार्ट पे लेके चलते हैं, देन उसके बाद में कुछ लॉजिक वाली बात करेंगे, टॉपिक पे चलेंगे और बाकी चर्चाएं तो आप सभी से हम करते ही रहते हैं और करते भी रहेंगे। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी हमारे फ्री Telegram Channel की, हमारे ऑफिशियल इंस्टा अकाउंट की, तो उसे आप फॉलो कर सकते हैं। फेक ग्रुप बहुत सारे बने हुए हैं, फेक अकाउंट बहुत सारे बने हुए हैं, तो उन्हें मत ज्वाइन कीजिएगा। वहाँ पे आप सभी से पैसों की डिमांड की जा सकती है। मैं आपको बताऊँ, मैं आप सभी के लिए सारी सेवाएं फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराता हूँ। मैं किसी से कोई पैसा नहीं लेता हूँ और ना ही इन फ्यूचर लूँगा। मेरा ना तो कोई पेड प्रीमियम Telegram Channel है और ना ही कोई पेड ग्रुप है, ठीक है। अगर आप हमारे प्रीमियम Telegram Channel को ज्वाइन करना चाहते हैं या फिर प्रीमियम Learning Group को ज्वाइन करना चाहते हैं, कहने का मतलब ये है, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, उस लिंक से आप धन में डीमैट अकाउंट ओपन करके हमसे कनेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम आपको स्क्रीन पे लेके चलते हैं। यहाँ पे देखिए nifty 50 का हमने चार्ट लगाया हुआ है, तो चार्ट को हमने डे टाइम फ्रेम पर भी किया हुआ है। क्योंकि डे टाइम फ्रेम पे हमने एक ये ट्रेंड लाइन ड्रा करी हुई है और ये ट्रेंड लाइन जो है हमने ड्रा करी हुई थी यहाँ पे, अभी आपको दिखाई दे रहा होगा, लेकिन हमने इसको जो है इसको और इस वाली ट्रेंड लाइन को मैच कराया था। अभी हमने थोड़ा सा करेक्ट किया है, इसको भी इन्वॉल्व किया है इस वाले हाई को, ठीक है। फिर ये न्यू हाई, ये न्यू हाई, देन उसके बाद देख रहे हैं कि ये न्यू हाई लगा के मार्केट ये जो इलेक्शन का रिजल्ट आया हुआ था उस दिन का ये यहाँ पे इतनी भारी गिरावट आपको देखने को मिली है। तो इसको हम कंसीडर नहीं करते हैं टेक्निकल एनालिसिस के अकॉर्डिंग, हमारा जो मानना है, ठीक है, क्योंकि ये एक अनएक्सपेक्टेड मूव होता है जिसे टेक्निकल एनालिसिस में ले भी सकते हैं, नहीं ले भी सकते हैं। मेरा जो मानना है वो हम इसको स्किप कर देते हैं। फिर भी अब हम देख रहे हैं कि ये जो हमने ट्रेंड लाइन ड्रा करी हुई थी इसके ऊपर मार्केट कई दिनों से ट्रेड कर रही है, लेकिन जो है मार्केट गैप अप ओपनिंग कराती है, देन उसके बाद में माइनस में क्लोज होती है। यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी एक ये अनडिसीजन कैंडल बनी हुई थी। उसके बाद में फिर देखते हैं कि इसी के ऊपर मार्केट सस्टेन कर रही है। ये लेवल एक इंपॉर्टेंट है और क्यों इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको बताया कि 23,500 या फिर Bank Nifty की बात करें तो 100 100 पॉइंट्स के और Nifty 50 में 50 50 पॉइंट्स के एक न्यूमेरिकल लेवल्स भी होते हैं, या फिर हम यूँ कहें कि साइकोलॉजिकल लेवल भी होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे इसको हम अवॉइड नहीं करेंगे। मार्केट अगर थोड़ा सा भी गैप अप करती है, सस्टेन करती है ऊपर की तरफ, तो बुलिश हो सकती है। ऊपर कहाँ तक जाएगी ये थोड़ा सा हम देखने का प्रयास करेंगे। हमने आज देखा कि मार्केट में जो गोल्ड का प्राइस है, मार्केट में जो गोल्ड का प्राइस है वो पीक पे है, यानी हाई पे है। ठीक है, तो मार्केट में हमने जो अपना प्रीवियस एक्सपीरियंस आप सभी से डिस्कस करूं और काफ़ी लोगों से आप सभी लोगों ने सुना भी होगा कि अगर गोल्ड का प्राइस जो है हाई चल रहा है या फिर गोल्ड हाई पे है तो शेयर बाजार जो है या जो इंडिसेज हैं वो डाउन मूवमेंट में ज़्यादातर देखने को मिल रहे हैं। तो इस समय यहाँ पे ये एक भारी प्रीवियस जो कैंडल बनी हुई है प्रीवियस डे की, ये रेड में बनी हुई गिरावट हुई है, इसको डिलीट करता हूँ। तो क्या कल भी मार्केट जब खुलेगी तो गिरावट होगी या फिर क्या होगा, इन चीज़ों को हम थोड़ा सा समझते हैं। मार्केट अगर गिरेगी तो कहाँ तक गिरेगी, इन चीज़ों को भी थोड़ा सा देख लेते हैं। हमने ये लेवल लगाया हुआ था 22,300 का लेवल, इसको हम ले भी सकते हैं और अगर न्यू लेवल की बात करें तो हम यहाँ से इसको हटा के न्यू लेवल आपको सभी को ड्रा करने के लिए कहते हैं। आप अपने चार्ट पे ड्रा कीजिएगा, इस वाले लो से लेते हैं और इस वाले हाई पे हम एक फिब रिट्रेसमेंट का टूल लगाते हैं। टेक्निकली देखा जाए तो अगर गिरावट करती है मार्केट तो यहाँ पे एक लेवल ड्रा करते हैं हम 23% पे मुझे मिल रहा है। देन उसके बाद में ये भी एक सपोर्ट भी यहाँ पे देखने को मिल रहा है, अगर आती है यहाँ से तो यहाँ से रिवर्स भी जा सकती है। ठीक है, अगर बहुत ज़्यादा गिरावट करती है तो मेरा मानना है कि इससे नीचे तो नहीं आने वाली, आती है तो फिर वो देखा जाएगा। ठीक है, भारी गैप डाउन करती है या फिर भारी गैप अप होता है तो इसमें थोड़ा सा सतर्कता आप सभी को बरतनी होती है, समझ रहे हैं। जो प्रीवियस डे लो है उसको भी हम मार्क करते हैं यहाँ पे, चूंकि अभी डे के टाइम फ्रेम पे हम चीज़ों को यहाँ पे समझा रहे हैं। अभी जब 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे ले जाएंगे तो आप सभी को इंटर डे लेवल समझ में आएंगे।
अभी का हम देख रहे हैं ये वाला जो हाई है प्रीवियस हाई के आसपास में है, तो ये भी एक रेजिस्टेंस का काम करता हुआ नजर आएगा, ठीक है। ये प्रॉपर तरीके से हमने बैकएंड में भी तमाम सारी एनालिसिस करने के बाद में आप सभी को यहाँ पे समझाने का और बताने का प्रयास कर रहा हूँ, जो कि सिर्फ लर्निंग पर्पज़ के लिए लीजिएगा। इस वीडियो का उद्देश्य किसी भी प्रकार की बाइंग या सेलिंग के रिकमेंडेशन के लिए नहीं है। मैं किसी भी प्रकार की बाइंग या सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं प्रोवाइड कराता हूँ, कॉल टिप नहीं प्रोवाइड कराता हूँ। चलिए अब चार्ट को करते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे। ये रहा 15 मिनट का टाइम फ्रेम। चार्ट को थोड़ा सा एडजस्ट करते हैं। इंटरडे लेवल पे अगर हम ट्रेड करते हैं तो कैसे कर सकते हैं। ये हमारा हाई जो है 23,670 के आसपास में लगा हुआ है, इसको हम लेते हैं। 670 ही लेंगे, ज़रूरी नहीं कि ये जो जो हाई लगा है एग्जैक्ट लेवल ही लेंगे, सेवेंटी ले सकते हैं। Nifty 50 में 10, 15, 20 पॉइंट का ऊपर नीचे हो सकता है। और ये जो लेवल है 23,394 का, 23,394। एक चीज़ यहाँ पे समझिए आप सभी लोग, अभी जो हमने 300 का लेवल लगाया हुआ था, जो 300 का लेवल लगाया हुआ था यहाँ पे इंटरडे बेसिस पे वो बहुत ज़्यादा काम देने वाला है आप सभी को, ठीक है। ये रहा, इसका कलर भी हम थोड़ा सा डिफरेंट कर देते हैं ताकि आप सभी को समझने में आसान लगे। अगर मार्केट गैप डाउन करती है, ठीक है, थोड़ा बहुत 23,400 के आसपास में यहाँ पे सस्टेन करती है, उसके बाद ब्रेकडाउन करती है, तो 100 पॉइंट्स की गिरावट जो है हमें देखने को मिल सकती है, या फिर हम यूँ कहें कि हम ये 100 पॉइंट्स कैच कर सकते हैं Nifty 50 में। कौन से? 23,400 से लेकर के 23,300 का ये मूवमेंट। इसके ऊपर से अगर आ, ये रिट्रेस करके ऊपर जाने लगती है, सस्टेन रहती है, ब्रेकडाउन नहीं करती है, तो फिर क्रमशः हमारे जो लेवल होने वाले हैं 23,500, 23,600, 23,670, ये ये चीज़ है। इन चीज़ों को आप सभी नोट कर सकते हैं। हाँ, अगर ये न्यू हाई ब्रेकआउट होता है 23,670 के ऊपर ब्रेकआउट होता है तो 23,800 का लेवल देखने को मिल सकता है।
यहाँ पर भी हम एक मार्क करते हैं कि नेक्स्ट डे मार्केट जो है क्या मूवमेंट कर सकता है। ये चीज़ें सही हो सकती है, नहीं सही हो सकती है, क्या है, इन चीज़ों को सिर्फ देखिएगा, समझिएगा, सीखिएगा। कोई चीज़ समझ में नहीं आती है आप कमेंट कर सकते हैं, विद इन आवर हम आप सभी के कमेंट का रिप्लाई करने का प्रयास करते हैं। वीडियो पूरा देखा है, ज़रूर आप सभी को कुछ ना कुछ लर्निंग ज़रूर मिलती होगी। आप सभी को वीडियो कैसी लगती है आप अपना सजेशंस भी दे सकते हैं। बोरिंग लगती है वो भी बता सकते हैं, अच्छी लगती है वो भी बता सकते हैं, नहीं अच्छी लगती क्या सुधार करना है वो भी बता सकते हैं। आप सभी के सजेशंस हमारे लिए वैल्यूएबल हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, take care, bye bye, all of you.